दोस्तों, आज इस वीडियो का टॉपिक है मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर बड़ी खबर, ठीक है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेके आज अभी अभी न्यू अपडेट जारी किया गया है Bihar board की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैट्रिक और इंटरमीडिएट से रिलेटेड बड़ी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। और मैं सभी छात्रों को एक बात और कहना चाहूँगा, यदि बहुत सारे ऐसे मतलब वीडियो डाल रहे हैं यूट्यूबर, ऐसे बहुत सारे हैं जो वीडियो डाल डाल के आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, ठीक। बेवकूफ़ बनाने का मतलब ये है कि आप लोगों को ये बता रहे हैं कि आपका परीक्षा मतलब परीक्षा डेट बढ़ रहा है। कई लोग ऐसे बोल रहे हैं कि परीक्षा डेट बढ़ चुका है, बदलाव किया जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। दोस्तों, हमारे चैनल Maurya guru academy पर Bihar board से रिलेटेड आपको पूरी इन्फॉर्मेशन रियल टू रियल सौ परसेंटेज की गारंटी के साथ वीडियो बनाया जाता है, ठीक है। तो आज ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। तो मैट्रिक और इंटरमीडिएट के जितने भी छात्र हैं इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, मैं आप लोगों को ये कहना चाहूँगा, मैट्रिक के जितने भी देख लीजिए सत्तर हज़ार परीक्षार्थियों देंगे मैट्रिक की परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, महाराजगंज केंद्र पर सिर्फ छात्राएं, ये बड़ी इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है छात्रों को, सभी स्टूडेंट्स को। देखिए एक बात और कहना चाहूँगा, ये Bihar board का ऑफिशियल साइट जो आप देख रहे हैं, लेकिन आप लोगों को एक बात और बता दूं कि Bihar board की तरफ से ऑफिशियल न्यूज आप लोगों को दिया जा रहा है, ठीक है ना। तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जिले में मैट्रिक परीक्षा की तैयारी तेज कर दी गई है, परीक्षा केंद्रों का निर्धारण कर दिया गया है। परीक्षा सिवान शहर और महाराजगंज के चौवालीस केंद्रों पर होगी। इसमें सत्तर हजार छात्र छात्राएं शामिल होंगे। इसमें महाराजगंज में सात परीक्षा केंद्र शामिल है। इन इस संतों में केंद्रों पर केवल छात्र शामिल होंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें बता दिया जाए कि आप लोगों को बता दिया जाए कि महाराजगंज अनुमंडल क्षेत्र के हाई स्कूलों की छात्राएं होंगी। शेष सैंतीस परीक्षा केंद्र सिवान शहर में बनाए गए हैं। इसमें डीएवी हाई स्कूल व राजवंशी देवी गर्ल हाई स्कूल को गर्ल केंद्र बनाया गया है, ठीक। इसके अलावा अन्य पैंतीस केंद्र पर छात्र छात्राएं शामिल होंगे। दोस्तों आप लोगों को ये मैं बता दूं, जितने भी छात्र हैं, इंटर की परीक्षा एक फरवरी से जिले में मैट्रिक इंटरमीडिएट की परीक्षा एक फरवरी से होगी, इसकी भी तैयारी की जा रही है। इसके लिए जिले में छत्तीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें सात केंद्र महाराजगंज में हो होंगे और वह उनतीस केंद्र सिवान शहर में शामिल है। इंटर परीक्षा संख्या के अनुसार होती है, इसी अनुसार विभागीय स्तर पर तैयारी भी चल रही है। हालांकि इंटर की परीक्षा परीक्षा कोरोना काल में नहीं हुई है। आर्ट्स विषय वाले तो किसी तरह घर पर पढ़कर कुछ तैयारी कर चुके हैं, लेकिन साइंस व कॉमर्स वाले बच्चों के सामने कई तरह की समस्या आ सकती है। इस वजह से ऐसे बच्चे को भी काफ़ी चिंतित है। उन्हें डर है कि परीक्षा का परिणाम में उन्हें कम अंक मिल सकता है। लेकिन दोस्तों इसमें आप लोगों को बताऊंगा, कुछ बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। दोस्तों आप लोग अगर अभी तक सबसे पहले कि आपका अगर एडमिट कार्ड अभी तक जारी डाउनलोड नहीं किए हैं तो सभी छात्र एडमिट कार्ड डाउनलोड अपना कर लीजिएगा, ठीक है, साइबर कैब के माध्यम से, चाहे आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और आप लोग देखिए, आप लोग हाई स्कूल से भी जाके अपने कॉलेज से जाके अपना एडमिट कार्ड ले सकते हैं, ये भी बड़ी इन्फॉर्मेशन है।
अधूर, आपको बता दिया जाए एक इन्फॉर्मेशन और सुन लीजिए पूरा। अधूरी तैयारी के साथ परीक्षा में होंगे शामिल। इस सत्र में कोरोना काल को लेकर स्कूलें बंद हैं, इस वजह से पढ़ाई नहीं हो रही है। इसके जैसे कि इससे बच्चे परीक्षा की तैयारी भी ठीक से नहीं कर पाए हैं। यानी कि परीक्षा, आप लोगों को बता दिया जाए कि यानी कि परीक्षार्थियों बिना तैयारी के ही परीक्षा में शामिल होंगे। घर पर की गई पढ़ाई के सहारे ही बच्चे मैट्रिक परीक्षा में अंक, अच्छे अंक लाने की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि 4 जनवरी से हाई स्कूलों में पढ़ाई शुरू हो गई है। इसमें भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए रोटेशन पर बच्चों को स्कूल बुलाया जा रहा है। ठीक, इससे बच्चे कम आ रहे हैं कि किसी भी हाई स्कूल में 25 से 30 फीसदी से ज़्यादा बच्चे नहीं आ रहे हैं। इस बच्चे, इस वजह से भी बच्चे तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। इसमें अधिकतर बच्चे परीक्षा को लेकर काफ़ी चिंतित हैं, अभिभावक भी परेशान भी हैं। ठीक, आप लोगों को बता दिया जाए जितने भी स्टूडेंट्स आप लोग परेशान मत होइए। आप लोगों का जो इंटरमीडिएट का परीक्षा 1 फरवरी से होगा और मैट्रिक का परीक्षा तो आपको मालूम ही है आपका 17 फरवरी से स्टार्ट है। तो ये सब जो आप लोगों को देखिए, ये वीडियो बनाने का मकसद ये बनता है कि जो नए नए इन्फॉर्मेशन होते हैं वो हमारे चैनल पर दिया जाता है। देखिएगा हमारे चैनल पर कभी भी Bihar Board से रिलेटेड जब News आएगा, इन्फॉर्मेशन आएगा, तभी आपको बताया जाएगा। हालांकि ये News आप लोगों को आ, बता दिया जाए कि प्रभात, जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर आप जानते ही होंगे, पढ़ते होंगे, ऑफिशियल हिंदुस्तान न्यूज़पेपर आता है, पूरे All इंडिया में ये पेपर जाता है। इसी के News के मुताबिक आपको इन्फॉर्मेशन बताया जा रहा है। ठीक, आप लोगों को कोई भी बोलता है कि आपके परीक्षा में बदलाव आ रहा है, कोई बोलता है परीक्षा डेट बढ़ रहा है, तो ऐसे किसी भी रॉन्ग डिसीजन पर भरोसा मत करिएगा। आप लोगों को ये बड़ी इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है। तो जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू यूजर हैं तो Subscribe करके बेल आइकन वाले घंटे को जरूर दबा दीजिएगा कि आने वाली प्रत्येक नोटिफिकेशन अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहे। और दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी कहना चाहूँगा सभी छात्रों को, यदि अगर आप जो न्यू यूजर हैं सभी स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगा, सभी सभी स्टूडेंट्स को Bihar Board मैट्रिक इंटरमीडिएट के सभी छात्रों को बताइए इस चैनल के बारे में कि आके इस चैनल से जुड़ जाएं कि आप लोगों को सभी स्टूडेंट्स को Bihar Board से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। ठीक है, और देखिए मैं सभी छात्रों को यह भी कहना चाहूँगा, यदि अगर आप अभी तक हमारे WhatsApp group, Telegram group, Facebook group से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये तीनों का लिंक ऑलरेडी दिया हुआ है आप लोगों के लिए। आप लोग फटाफट क्लिक करिए और ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन नोटिफिकेशन डाला जाता है। ठीक, तो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।